प्रचार करने किसी राज्य में जाते हैं और सरकार का प्रचार करते हैं, विपक्ष को नहीं दिखाते।
तो सरकार का प्रचार
बीजेपी की प्रचार कर रही है ना, विपक्ष का कर रही है प्रचार। विपक्ष को, को मौका देती हैं वो, विपक्ष के लोगों को माइक ही हटा लेती हैं। वो भी एंकर भी बहुत बड़ी डरपोक है। मेरे को तकलीफ है, मेरे नेता की हेलीकॉप्टर की तलाशी हुई तो इनकी तलाशी क्यों नहीं हुई? इसकी भी तलाशी होनी चाहिए। मोदी जी भी हेलीकॉप्टर में बाहर आसमानों पे बाय बाय कर रहे हैं।
तो प्रधानमंत्री हैं वो,
किसके प्रधानमंत्री हैं?
देश के प्रधानमंत्री, हम सबके प्रधानमंत्री हैं।
मेरे प्रधानमंत्री, मेरे प्रधानमंत्री राहुल गांधी या मेरे मेरे को तकलीफ है, मैं राजनीतिक कार्य करता हूँ, पॉलिटिक्स करता हूँ, तो पॉलिटिक्स वाली बात करूँगा, क्यों नहीं करूँगा?
चुनाव आयोग से भी तकलीफ है आपको।
मुझे तकलीफ है, जिस लोगों ने वोट ही नहीं दिया उसके ऊपर आप सांसद थोप दोगे? ग्यारह लोग के ग्यारह लोग हट जाएंगे उस चुनाव में। दिल्ली देश की राजधानी है, राजधानी के एक मुख्यमंत्री को तुम जेल में डाल दो। मुझे शंका है इस हेलीकॉप्टर में काफ़ी काला धन जाता होगा। मन की बात, मोदी जी की झूठी बात, चार दिन पहले प्रचार करना शुरू कर दिया। बड़े बड़े दलित पे इन्होंने अत्याचार करा, किसानों पे इन्होंने करा, राजपूतों पे इन्होंने करा, ठाकुरों पे इन्होंने करा, कौन कौन सी जाति के उन्होंने छोड़ा जिन पे इन्होंने अत्याचार नहीं। चौबीस में घर जाएंगे नहीं, ये सत्ता विहीन होंगे। घबराए हुए हैं कि मुझे तो सत्ता जानी है। वो तो जानी, घबराए क्यों हो? आपकी सत्ता जानी ही जानी है। आप सत्ता में रहेंगे ना, आप प्रधानमंत्री भी नहीं बनेंगे।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz। जिस तरीके से पहले चरण जो लोकसभा चुनाव का पहला चरण जो है वो हो चुका है और उसके बाद जो है आपने जो नेशनल मीडिया है वो आपने देखा होगा किस तरीके से पत्रकार जो है रिपोर्टिंग के लिए पब्लिक ओपिनियन करने जा रहे हैं, लेकिन हेलीकॉप्टर पे जा रहे हैं। और इसी मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अरुण मलिक जी। सर, क्या कहेंगे जिस तरीके से रिपोर्टिंग करी जा रही है हेलीकॉप्टर से, जगह जगह जाके लोगों से बातचीत करी जा रही है, किसकी सरकार बन रही है?
ये डर है ना, सबसे बड़ा मोदी जी का डर है। डरपोक है, कमज़ोर है, सरकार भी कमज़ोर है, डरपोक है सरकार। एक एंकर, मैंने सत्तर साल मुझे भी हो गए, आज मेरी भी उम्र लगा लीजिए सिक्सटी सेवन की है, पचास साल तो मुझे भी राजनीति में हो गए। मैंने इस तरह से नहीं देखा क्योंकि प्रचार करने के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाए। ये सर, ये सुनिए, मैं तो इस बात की जांच कराना चाहता हूँ कि ये पैसा सरकार का है, चैनल का है या एंकर का है।
चैनल पैसे दे रहा है,
ये तीन मुद्दे हैं। इसका तो होना चाहिए ना, इसका तो पता लगना चाहिए कि सरकार पैसा लगा रही है या चैनल ने पैसा दिया है। हेलीकॉप्टर के कितने पैसे दिए गए, कितनी फीस दी गई, कितने घंटों के लिए बुक किया गया, किस प्रदेश के लिए किया, कहाँ कहाँ प्रदेश के लिए बुक किया गया, इसकी जानकारी देश के लोगों को होना चाहिए। जब आप प्रचार करने किसी राज्य में जाते हैं और सरकार का प्रचार करते हैं, विपक्ष को नहीं दिखाते।
तो सरकार का प्रचार नहीं कर रही है वो, लोगों की जानकारी ले रही है, किसको चुनना चाह रही है वो।
सरकार बीजेपी की, सरकार किसकी? बीजेपी की है ना, तो वो बीजेपी की प्रचार कर रही है ना।
विपक्ष का कर रही हैं प्रचार, विपक्ष को, को मौका देती हैं वो, विपक्ष के लोगों को माइक ही हटा लेती हैं। जब मोदी जी के खिलाफ बात करते हैं वो माइक ही हटा लेती हैं उनसे। डरपोक है ना वो भी, वो भी एंकर भी बहुत बड़ी डरपोक है। वो, वो पत्रकारिता के नाम पे ठीक नहीं है, डरपोक है। पत्रकारिता आपने भी की है,
निष्पक्ष पत्रकारिता करती हैं वो।
डरपोक है, कमज़ोर है, सरकार की चाटुकारिता है, सरकार की चाटुकारिता है। बार बार कहूँगा, वो सरकार के पक्ष में बात करती हैं, ओपोजिशन के लोगों के लिए बात नहीं करेंगी।
आपको क्या तकलीफ है? हेलीकॉप्टर से वो जा रही हैं, पब्लिक ओपिनियन ले।
मेरे को तकलीफ है, मेरे को तकलीफ है क्योंकि मैं इस देश का वोटर हूँ। मेरे को तकलीफ है, मेरे नेता की हेलीकॉप्टर की तलाशी हुई तो इनकी तलाशी क्यों नहीं हुई? इसकी भी तलाशी होनी चाहिए। कानून सबके लिए बराबर है, चुनाव आयोग सबके लिए बराबर है, चाहे कोई पत्रकार है, हेलीकॉप्टर है मैडम, कार नहीं है, कार की भी तलाशी ली जाती है। ये हेलीकॉप्टर है। देश के इतने बड़े नेता राजीव गांधी के पुत्र, स्वर्गीय राजीव गांधी के पुत्र, सोनिया जी के पुत्र, इंदिरा जी के पोते हैं, देश के कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसके आप हेलीकॉप्टर की तलाशी ले रहे हो। और एक पत्रकार क्या है भाई, ये देश से बड़ी हैं, कानून से बड़ी हैं।
परमिशन लेके ही जा रही होंगी ना, परमिशन लेके ही जा रही होंगी।
अरे कानून से तो मैं कह रहा हूँ परमिशन दिखाएं ना, अपने चैनल पे दिखाएं, ये परमिशन है, इतने घंटे की परमिशन है। और इतने घंटे किसी भी प्रदेश में कोई हेलीकॉप्टर जाता है उसको परमिशन दी जाती है, भाई आप एक घंटा रुक सकते हैं, दो घंटा रुक सकते हैं, आपको लैंड कौन करा रहा है, कितने पैसे जमा कराए, किस किस प्रदेश में जाना है, परमिशन दी जाती है उसको। परमिशन क्यों नहीं आप कर रहे हो उसकी? वो दिखाओ ना लोगों को। आप सच को झूठ और झूठ को सच, ये है आपका, ये है रवैया आपका। ये रवैया ज़्यादा आप चलने वाला नहीं, क्योंकि ये घबराहट है इनकी, डरे उनको भेज दिया भाई हेलीकॉप्टर लेके घूमो, उड़न खटोले लेके घूमो। वो मोदी जी भी हेलीकॉप्टर में बाहर आसमानों पे बाय बाय कर रहे हैं।
तो प्रधानमंत्री हैं वो,
किसके प्रधानमंत्री हैं?
देश के प्रधानमंत्री, हम सबके प्रधानमंत्री हैं।
मेरे प्रधानमंत्री, मेरे प्रधानमंत्री राहुल गांधी या मेरे प्रधानमंत्री हैं श्री राजीव गांधी रहे हैं, हमारे प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी रही हैं, लाल बहादुर शास्त्री जी रहे हैं।
पहले ही चरण में कमल खिल चुका है सूरत में।
पहले ही चरण में कमल डूब चुका है कीचड़ में, कमल झुक रहा है, अब उठ नहीं रहा, झुक रहा है, झुकाव हो रहा है कमल में। आप पौधे भी देख लो, सुबह देखो कमल झुक रहा है, हकीकत बता रहा हूँ, कमल झुक रहा है, जमीन के अंदर जा रहा है। जो इंडिया गठबंधन है,
लेकिन भाजपा सरकार तो खुशी मना रही है ना, जिस तरीके से सूरत में वो जीत चुके हैं, निर्विरोध जो चुनाव हुए हैं,
आप सूरत का क्या कहते हैं, ये निष्पक्ष हुआ क्या? ये लोकतंत्र की हत्या मैडम, सरेआम लोकतंत्र की हत्या है, संविधान के विरुद्ध काम हुआ है, तानाशाही का जीता जागता सबूत है, जीता जाता क्योंकि प्रधानमंत्री उस प्रदेश के हैं, गृह मंत्री उस प्रदेश के हैं, पुलिस उनकी है, चुनाव आयोग उनका है।
पर सांसद तो बन चुके हैं ना।
चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं है, बेईमान है।
सौ प्रतिशत बेईमान है, कांग्रेस का कार्यकर्ता होने के नाते कह रहा हूँ।
चुनाव आयोग से भी तकलीफ है आपको,
मेरे को तकलीफ है, मैं राजनीतिक कार्यकर्ता हूँ, पॉलिटिक्स करता हूँ, तो पॉलिटिक्स वाली बात करूँगा, क्यों नहीं करूँगा? मुझे तकलीफ है। जिस लोगों ने वोट ही नहीं दिया उसके ऊपर आप सांसद थोप दोगे? ग्यारह लोग के ग्यारह लोग हट जाएंगे उस चुनाव में। जो नॉमिनेशन करते हैं, लोगों में जाते हैं, नेता होंगे, छोटे मोटे नेता होंगे, उन्होंने कहा होगा चलो हम अपना भाग्य जमाएं।
तो उन्होंने खुद ही अपना नॉमिनेशन वापस लिया है,
किसी ने देखा है क्या? अपहरण किया हो, डराया हो, धमकाया होगा, सरकार इनकी है, तुम्हें बंद कर देंगे, तुम्हें ये कर देंगे, डराया धमकाया होगा तो किया होगा। निष्पक्ष थोड़ी है सरकार, को निष्पक्ष काम कर रही है। दो दो मुख्यमंत्री को जो गिरफ्तार करके जेलों में डाल दे, झारखंड और दिल्ली के, दिल्ली देश की राजधानी है, राजधानी के एक मुख्यमंत्री को तुम जेल में डाल दो, झारखंड के उसको मुख्यमंत्री को जेल में डाल दो, ये क्या है? इनके लोग कहाँ हैं? इलेक्ट्रोल बॉन्ड कितना बड़ा घोटाला, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा घोटाला है ना, कितना बड़ा घोटाला है जी।
पर हटा दिया गया है ना,
क्या किया?
हटा तो दिया गया, इलेक्ट्रल बॉन्ड का खुलासा हो चुका है पहले।
अरे वो घोटाले के पैसे कहाँ वो दिखाओ ना लोगों को, लाखों करोड़ों का जो घोटाला हुआ है वो दिखाओ लोगों को, बताओ। कांग्रेस के राज में तो आप बड़े शोर शराबा करते थे, यही सारा गोदी मीडिया जाता था, तो किस लिए? तो ये सच्चाई दिखाओ, ये ना प्रचार करना बंद करो, हेलीकॉप्टर की जांच हो। जिस भी प्रदेश में जाए, इसे मुझे शंका है इस हेलीकॉप्टर में काफ़ी काला धन जाता होगा, क्योंकि सोचते हैं ना लोग, सोचते हैं
आप ऐसा कैसे कह सकते हैं काला धन जाता होगा? वहां जाके पब्लिक ओपिनियन करते हैं, आपको उससे भी तकलीफ है।
तो वो क्या, वो कैसे, तो वो कैसे कैसे, तो वो कैसे कह सकते हैं इलेक्शन कमीशन कि हम राहुल जी के हेलीकॉप्टर की जांच करेंगे? वो कैसे कह सकते हैं? जिसके पिता ने शहादत दी हो, देश को बनाया, निर्माण करा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने, उन्होंने इस ये दिन देखा होगा कि आज संविधान की किस तरह से धज्जियां उड़ा रहा है ये व्यक्ति, ये तानाशाह, ये लोगों की बात ना सुनकर अपने मन की बात करते हैं। इस तरह से चलने वाला नहीं।
मन की बात करना भी गुनाह हो चुका है क्या अब?
तो मन की बात लोगों की करो ना। दूरदर्शन वाले भी परेशान हो गए।
लोगों की ही बात करते हैं, जनता के लिए समर्पित कर चुके हैं अपने आप को वो।
मैडम, मैं दूरदर्शन वाले लोगों से मेरी बात हुई, वो परेशान हो गए, कहते हैं यार लोगों की बात तो ये करते नहीं, अपने आके यहाँ बात करते हैं, हम भी पाँच पाँच घंटे बैठ के अपना टाइम बर्बाद कर देते हैं। दूरदर्शन में पहले बात होती थी ना, कृषि दर्शन होता था, समाचार पढ़ते थे, लोग आते थे, सारी चीज़ें वो आई कभी? अब दूरदर्शन दूरदर्शन में मुझे बताओ आपने क्या प्रोग्राम देखा? सच्चाई है ये बताओ, देखा आपने कृषि दर्शन देखा? किसानों का कोई प्रोग्राम देखा कभी?
मन की बात, मोदी जी की झूठी बात, चार दिन पहले प्रचार करना शुरू कर देते हैं। बड़े बड़े आपके अखबारों में दे देंगे, वो एडवर्टाइजमेंट कर देंगे देश के पैसे का एडवर्टाइज। मन की बात इतने बजे करेंगे, इतने बजे करेंगे।
जो काम करा है उसका प्रचार तो करेंगे ही ना।
कौन सा काम करा है? महंगाई बढ़ा दी, ये काम करा है। बेरोजगारी बढ़ा दी, ये काम करा है। महिलाओं को निवस्त्र घुमाया गया, ये काम करा है। लोगों पर अत्याचार, दलित हो, ऐसा कोई भी जाति हो मुझे बताइए, हम सभी जातियों का आदर सम्मान करते हैं। दलित पे इन्होंने अत्याचार करा, किसानों पे इन्होंने करा, राजपूतों पे इन्होंने करा, ठाकुरों पे इन्होंने करा, कौन कौन सी जाति को इन्होंने छोड़ा जिन पे इन्होंने अत्याचार ना किए हो।
वही कह रहे हैं ना कि तीसरी बार एक बार मौका दीजिए,
अरे खत्म करो तीसरी बार, एक मिनट के तीन मिनट नहीं इनको रखना चाहिए। आप तीसरी बार बात कर रहे हैं मैडम, ये व्यक्ति नहीं, ये पब्लिक अब इनको नहीं रहने देगी।
जो काम नहीं हुआ है वो अब कर देंगे ना तीसरे चरण।
मेरी बात नोट कर लीजिए, चौबीस में घर जाएंगे नहीं, ये सत्ता विहीन होंगे। ये कुर्सी के लो लप जो है ना, ये कुर्सी विहीन व्यक्ति, कोई कमल नहीं खिला, मुरझा चुका है, कमल नहीं खिल चुका, मुरझा चुका कमल, कमल कुमल नहीं, अब छोड़ दीजिए कमल को, भूल जाओ।
पहले ही चरण में जब कमल खिल चुका है तो आप कैसे कह रहे हैं कि 24 में घर जाएंगे? आप पहले ही बोलो तो 4 जून को ही पता चलेगा ना कि 400 पार आ रहे हैं कि नहीं।
चार जून को मैं, मैं आप कमल को भी भूल जाओगे, मोदी जी को भी भूल जाओगे। लोग, देश के लोग मोदी जी को भी भूल जाएंगे, कमल को भी भूल जाएंगे। सत्ता इंडियन गठबंधन, इंडिया गठबंधन जीतेगा, क्योंकि लोग तरसते हैं मैडम। आप गरीब के घर में जाओ, रोज दाम बढ़ जाते हैं, पता ही नहीं किसी को। आज दूध लेने जाओ जी पाँच रुपये बढ़ गए, सुबह कुछ लेने जाओ तो दस रुपये बढ़ गए। कोई आज कोई भी दाल ले लीजिए, कोई भी दाल दो सौ रुपये से ऊपर है, दो सौ रुपये से ऊपर है दाल। आम आदमी सुनिए,
वही कहना है ना कि इतना काम करा है, थोड़ी महंगाई सह लेंगे,
कौन कह रहा है मोदी महंगाई से लेगा? आठ हज़ार करोड़ के प्लेन में जाने वाला व्यक्ति, दस लाख का सूट पहनने वाला, अब चौबीस में मोदी जी दस लाख का ना सूट भी नहीं पहन पाएंगे, दो लाख का जूता भी नहीं पहनेंगे, आठ हज़ार का जो प्लेन है ना वो भी हम जब्त होगी, वो भी नहीं रहेंगे।
जनता सह लेगी।
झोला जो जाएगा वो हम पेंशन के पेपर उनको हम देंगे, हम वो नहीं पेंशन के पेपर देंगे हम। इन्होंने लोगों की पेंशन रोक दी, लेकिन हम पेंशन देंगे, हम पेंशन देंगे। मोदी जी अब चिंता मत करिए, इंडिया गठबंधन आपको पेंशन मिलेगी, लेकिन पहले घोटालों की जांच हम जरूर करेंगे, जो घोटाले थे।
आपको विकसित राष्ट्र नहीं चाहिए क्या?
विकसित छोड़िए, मुझे ये जुमलेबाजी नहीं चाहिए। सुनिए, देश का पहले भी निर्माण हुआ है, इन्होंने विनाश कर दिया, सत्यानाश कर दिया देश का, दस साल में बर्बाद कर दिया देश को, देश को बर्बाद कर दिया।
जुमलेबाजी कहाँ है सबको। 10 साल में देश को कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया है।
हाँ, बिल्कुल बहुत अच्छा पहुँचा है देश को। किसान रो रहा है, रो रहा है ना किसान, युवा रो रहा है, महिलाएं रो रही हैं, ये विकास है, ये विकास है, बताइए आप, विकास है? ये कुछ नहीं है। आप मैं किसी बताऊँ, इनकी बातों को मत जाइए, ये सिर्फ झूठ का प्रचार करते हैं, झूठ बोलते हैं, सच इनके नज़दीक नहीं है।
इनके खून में नहीं है सच, इनके खून में है कि हमने झूठ बोलना है, लोगों को हिंदू मुसलमान करना है, लोगों को जाति के नाम पे लड़वाना है, लोगों को धर्म के नाम पे लड़वाना है। लेकिन आज 140 करोड़ लोग देश को मानते हैं कि देश पहले, देश बचेगा तो धर्म बचेगा। लोगों ने ठान लिया देश को पहले बचाना है, संविधान को बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है। इसलिए देश के लोग 140 करोड़ लोग भाजपा को वोट नहीं दे रहे। राजपूत इनको वोट नहीं दे रहा, ठाकुर इनको वोट नहीं दे रहा, दलित इनको वोट नहीं दे रहा, महिलाएं इनको वोट नहीं दे रही, युवा बेरोजगार जो है वो इनको वोट नहीं दे रहा, कोई भी व्यक्ति इनको वोट नहीं दे रहा। भारतीय जनता पार्टी के लोग जो कहें वो भी इनको वोट नहीं दे रहे। जहाँ भी जाते हैं हरियाणा पंजाब, लोग इनको गाँव में नहीं घुसने दे रहे, क्योंकि इन्होंने इतने अत्याचार किए हैं लोग भूलने वाले नहीं हैं। तो इससे इनको डर है। मोदी जी घबराए हुए हैं कि मेरी तो सत्ता जानी है। वो तो जानी, घबराए क्यों हो? आपकी सत्ता जानी ही जानी है। आप सत्ता में रहेंगे ना, आप प्रधानमंत्री भी नहीं बनेंगे। तो आप डरो नहीं, आप जाइए। आपको बहुत काम किया, विनाश किया देश का। अब हम और विनाश नहीं चाहते और देश को बेचना नहीं चाहते। जो चीज़ें हमारी बची हुई हैं ना, हम उनको सुरक्षित रखना चाहते हैं और बिकवाना नहीं चाहते। तो इसलिए इंडिया गठबंधन जिंदाबाद। तो मैडम आप एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब आप भी वोट डालने जाए ना तो ई टी इंडिया गठबंधन के पक्ष में डालिएगा अगर देश का विकास चाहते हैं। सोशल मीडिया को मेरा नमस्कार है, वो इसलिए कि सोशल मीडिया आज इंडिया गठबंधन के लिए काम कर रहा है, मैं उनको सल्यूट करता हूँ। यही सोशल मीडिया था जब मोदी जी को लाया था, मोदी जी बड़ी बड़ी बातें करते थे, सोशल मीडिया में जाओ बताओ, वो सोशल मीडिया इनको प्रधानमंत्री ले आया बना के। आज वही सोशल मीडिया मोदी जी को हराएगा। ये चैलेंज है, सल्यूट है सोशल मीडिया को भाई। और नेशनल दस्तक आप लाइन मत काटिएगा, बड़ा प्यारा चैनल है, वो बुलंदियों पे जाएगा।
जी।
और सबको देखिए, सोशल मीडिया के लोगों में किन किन की रिस्पेक्ट करता हूँ, आपको सच बता रहा हूँ। रवीश कुमार जी, अभिसार शर्मा, आपके ये नेशनल दस्तक, अजीत अंजुम जी हो गए, प्रज्ञा मिश्रा जी हो गई, आपके है आपके दूसरे चैनल हैं, क्या कहते हैं, लोकतंत्र टीवी है, आपके जितने भी चैनल और भी हैं सोशल मीडिया के, मैं उनको जानता हूँ, जितने भी लोग हैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। आपकी निशी ये क्या है, निधि रतन जी हैं, शंभू जी हैं जो नेशनल दस्तक वाले, और जनहित, जनहित ने मेरे बड़े इंटरव्यू लिए हैं ऐसे, और मैंने भी सच्चाई से बेबाकी से बात की है जनहित में भी, क्योंकि मैं डरने वाला हूँ नहीं, सलूट करता हूँ जनहित में भी, नेशनल दस्तक को भी।
हाँ, जनहित। जी। जी। हम्म। ठीक है।
और शंभू जी जीतेंगे, एक बात मैं आपको बता दूँ, मेरी प्रेयर है और प्रार्थना है भगवान से, शंभू जी जीतेंगे और पाँच लाख, जैसे कांग्रेस की पांच गारंटी है ना, पाँच लाख मार्जिन से जीतेंगे शंभू सिंह जी, ये मेरा दावा है।
हम्म। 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 हम्म।
धन्यवाद, जय हिंद।
तो सुना आप लोगों ने किस तरीके से बोल रहे हैं पहले ही कि अब संविधान को बचाना है, देश को बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है, तो भाजपा सरकार नहीं चाहिए। तो इस पूरी बातचीत पे आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।